नहीं थम रहा बंगाल का बवाल, अब इस पर राजनीति भी गर्मा गई है। ममता ने इनडायरेक्टली बीजेपी को धमकी दे डाली है। ममता ने कहा कि यदि पश्चिम बंगाल जलाने की कोशिश करोगे तो असम, पूर्वोत्तर, उत्तर प्रदेश, bihar, jharkhand, उड़ीसा और दिल्ली सहित अन्य राज्य भी जलेंगे, आपकी कुर्सी हिल जाएगी। जिस पर असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने बुधवार को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री को करारा जवाब दिया। उन्होंने ममता बनर्जी के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि आपकी असम को धमकाने की हिम्मत कैसे हुई। असम के अन्य मंत्रियों ने भी बंगाल की सीएम के बयान की निंदा की है। दरअसल कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में एक प्रशिक्षु महिला डॉक्टर से दुष्कर्म और हत्या के मामले के विरोध में बंगाल की जनता और डॉक्टर लगातार सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी बीच 28 अगस्त को बीजेपी के द्वारा बंगाल बंद का आह्वान किया गया, तो वहीं बंद को असफल बनाने के लिए सड़क पर टीएमसी के लोग भी उतर गए, जिसमें काफी दंगा फसाद हुआ। एक बीजेपी नेता को गोली भी लगी है, जिसके बाद ममता ने यह बयान दिया कि अगर केंद्र सरकार पश्चिम बंगाल को जलाने की कोशिश करेगी तो असम, पूर्वोत्तर, उत्तर प्रदेश, bihar, jharkhand, उड़ीसा और दिल्ली सहित अन्य राज्य भी जलेंगे। यानी जहां-जहां बीजेपी सरकार है वो राज्य भी जलेंगे, जिस पर हेमंता का गुस्सा ममता बनर्जी पर फूटा।
কেউ কেউ মনে করছেন এটা বাংলাদেশ, আমি বাংলাদেশকে ভালোবাসি, ওরা আমাদের মতো কথা বলে, ওদের সংস্কৃতি আমাদের সংস্কৃতি এক। কিন্তু মনে রাখবেন, বাংলাদেশ একটা আলাদা রাষ্ট্র, ভারতবর্ষ একটা আলাদা রাষ্ট্র। মোদিবাবু আপনার পার্টিকে দিয়ে আগুন লাগাচ্ছেন, মনে রাখবেন বাংলায় যদি আগুন লাগান আসামও থেমে থাকবে না, নর্থ ইস্টও থেমে থাকবে না, উত্তরপ্রদেশও থেমে থাকবে না, বিহারও থেমে থাকবে না, ঝাড়খণ্ডও থেমে থাকবে না, উড়িষ্যাও থেমে থাকবে না, আর দিল্লিও থেমে থাকবে না। আপনার চেয়ারটা আমরা টলমলো করে দেবো।
वहीं बुधवार को तृणमूल छात्र परिषद के एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम ममता बनर्जी ने प्रदर्शन कर रहे जूनियर डॉक्टरों से तुरंत अपने काम पर वापस लौटने की अपील की। उन्होंने कहा कि वह डॉक्टरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करना नहीं चाहती है। उनके इस बयान को प्रदर्शन कर रहे डॉक्टरों ने धमकी के रूप में लिया, जिसके बाद मामले ने तूल पकड़ लिया। हालाँकि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने स्पष्ट किया कि वह सरकारी अस्पतालों के जूनियर डॉक्टरों को धमकी नहीं दे रही थी।
पश्चिम बंगाल सरकार ने दुष्कर्म विरोधी बिल को विधानसभा में पेश करने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी है। इसे 3 सितंबर को विधानसभा में पेश किए जाने की संभावना है। विधानसभा सचिवालय के एक अधिकारी के अनुसार बिल का मसौदा को तैयार करने के निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। पश्चिम बंगाल विधानसभा का विशेष सत्र 2 सितंबर से शुरू होगा। आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की घटना की पृष्ठभूमि में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी शुरू से ही आरोपितों को फांसी देने की मांग कर रही थी। तृणमूल छात्र दिवस के स्थापना दिवस के मंच से भी उन्होंने इस मांग को दोहराया। कैबिनेट बैठक में इस बिल को लाने के फैसले पर अंतिम सहमति दे दी गई है। बैठक के बाद बिल पेश करने की तारीख तय की गई। ममता बनर्जी ने कहा, मैं अगले हफ्ते अध्यक्ष से कहकर सत्र बुलाऊंगी। हम पश्चिम बंगाल विधानसभा की तरफ से अगले 10 दिनों के भीतर दुष्कर्मियों को फांसी देने के पक्ष में इस बिल को पास करके राज्यपाल के पास भेजेंगे। उन्होंने राज्यपाल सीवी आनंद बोस के खिलाफ सख्त रुख अपनाते हुए कहा, मैं जानती हूं कि राजा की नीति क्या है, राजा बाबू कुछ नहीं करेंगे, अगर नहीं किया तो महिलाएं राजभवन के सामने घंटों तक बैठेंगी। इस बिल पर हस्ताक्षर करने होंगे। राज्यपाल राष्ट्रपति के पास भेजकर अपना दायित्व पूरा नहीं कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि अब कांग्रेस भी पश्चिम बंगाल में सड़कों पर उतर चुकी है। जी हां, अब कांग्रेस ने भी ऐलान कर दिया है धरना प्रदर्शन का। वहीं टीएमसी भी अब सड़क पर उतरेगी। और ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा StreetBuzz के साथ। मैं आरुषि राय, नमस्कार।